साथ्यों किसानों के नाम पर गांग गांग गरगर जाकर कैसे उन्होंने वोट भांगे थे यह आपको भी आद होगा कहां था दस दिन के भीतर पूरा कर्ज माप कर देंगे और भी कहते थे छोटे बच्चों को जो से मास्टर जी पढ़ा देने एक दो तीन हुआ था नहीं से दस जीन को पउधा किसको कहते हैं पैड किसो कहते हैं इसका ज्यान नहीं है और खेती और किसाने के विशेशक्ये बनकर यहां के लोगों थे बड़े-बड़े भाईदे कर रहे हैं फिर याज करिए क्या कहा था दस दिन में पुरा कर्ज माप नहीं किया तो मुख मंत्री को पुरी तरह से जरूर बिदल दूँगा क्या करज माप हुआ क्या जरा पुरी ताकेते बताए किसानों का पूरा करज माप हुआ क्या कर्ज माफ हुआ क्या पांच बार बोलिये कर्ज माफ हुआ क्या कर्ज माफ हुआ क्या किसानों का कर्ज माफ हुआ क्या किसानों का कर्ज माफ हुआ क्या किसानों का कर्ज माफ हुआ क्या अगर कर्च माफी नहीं हुआ तो मुखमंत्री तो जूरू बदल गया होगा क्या बढ़ला है क्या मुखमंत्री बढ़ला है क्या उन्होंने जिसको बढ़ा था वोही ना अब बताईए ये मत्ब देश के लोगों के साथ बादा खिला भी है के नहीं है यह आपके आंख में दूल जोकिक नहीं जोकि यह जुड बोलने में माहीर है के नहीं हैं यह लोगों को मुरग बनाने का खेल खेलते अगर नहीं खेलते बाई और बहनों इनको ना किसान की फिक्र है ना उन्हें जवान की और नहीं उनको देश के नवजवान की चिंता है इने सिर्फ दोखा देना आता है धार को भी इन लोगों ने हमेशा दोखाई दिया है आप मुझे बताएए इंदोर दाहोद रेल लाइन का भूवी पुजान 2008 में किया गया था किया गया तक नहीं उसके बाद वो भूल गए नहीं भूल गए वादा खिलापी की नहीं की आपके पीट में छुरा भोका कर नहीं वोका अब हमारी सरकार इस काम को पुरा कर रही है भाई जब सिवराज जी की सरकार यहां थे तो विकास के बहुत से कार्य हुए थे उनकी सरकार के जाने के बाद और कॉंगरिस सरकार के आने के बाद अम्मद्द प्रदेश की क्या स्थिती है आप और यहां के लोग खूद महसूस कर रहे हैं साथियों हमारी सरकार ने आदिवाचियों जन जाती के हित्कों को भी हमेशा सरवापरी रखा है वन धन योजना के माध्यम से इस सुनिशित किया जा रहा है कि जंगल से जो आप उपज लेते हैं उसकी बहतर केमत आपको मिल पाए वन उपज में मुल्य वृद्धी करने के लिए वन धन केंद्र बनाये जा रहे हैं इसी तरह वन उपज पर जो समर्थन मुल्य सरकार देती हैं उसमें बीते साड़े चार वर्ष में तीन बार बढ़ोती की गई हैं अभी दिसंबर में ही तेईस उपजों का समर्थन मुल्य बढ़ाया गया है इतना ही नहीं इस दोरान सरकार द्वारा MSP के दाइरे में आने वाली फसलों में भी बुद्धी की गई है साल 2014 से पहले जंगल से मिलने वाली 10 फसलों पर MSP मिलता था अब करीब करीब पच्चांस फसले इसके दाइरे में हैं हमारी सरकार ने ही बास के कानून में भी बढ़लाव किया अब आप अपने खेत में भी बास उगा सकते हैं और उसको बेचकर अपनी आई बढ़ा सकते हैं पहले ऐसा संबव नहीं था क्योंकि बास को काटने में तमाम कानूनी अर्चने थी भाई और बहनों धार की चित्रकला और यहां बनी बास की कलाकुरतियां तो देश और दुनिया में मशूर है बास से बने सामानों की बहुत मांग है यहां के स्थानिय उत्पादों को बड़ा बाजार मिले इसके लिए तक्निक का भी इस्तेमाल बढ़ाया जा रहा है ट्राइफेड यहने भारतिये जनजातिये सहकारी विप्रण संग का ओनलाइन कारोबार में भी विस्तार किया गया है साथियों आदिवासिक शेत्रों में सिक्षा से लेकर काउशल और रोजगार तक क्याने एक प्रयास किये जा रहे हैं हमने जन जाते एक शेत्रों में एक लब्वे मॉडल स्कूल खोलने का ब्यान चलाया है इसके तहट 20,000 जर्जिक की आदिवासी आबादी वाले खेत्रों में स्कूल खोले जा रहे हैं साथ्यों देश की आजादी से लेकर देश के विकास में जन जातिया आदिवासी नायकों का बहुत बड़ा योगदान रहा है विशेश तोर पर 1857 में आजादी की पहली लड़ाई में आदिवासी शेनानियों का बहुत बड़ा योगदान रहा है भाजपा सरकार ने इस योगदान को सम्मान देने का काम भी कर रही आजादी के लड़ाई में जिन आधिवासी बेटे बेटियों ने बलिदान दिया हैं उनकी याद में देज भर में समारकों का निर्मान हो रहा है भारत ने अब आतंकियों और आतंके सरपरस्तों को डंके की चोड़ पर कह दिया है कि अब उनके सामने सुधरने के अलावा कोई चारा नहीं है और अगर वो फिर भी नहीं सुधरेंगे तो फिर क्या किया जाएगा क्या होगा ये भी उन्हें बता दिया गया है भाई और बहनों आप मुझे बताईए भाई और बहनों आप मुझे बताईए आतंकियों को सजा देना जरूरी था या नहीं था ऐसे नहीं जब आप बड़े बड़े लोगों के कान तक पहुचना चाहिए आतंकियों को सजा देना जरूरी था या नहीं था हमारे वीर जवानों ने सही जगर वार किया कि नहीं किया मैं आप धार वास्वे से पूछ रहा हूं मेरे जनजातिय समुदाय के भाईयों बनों को पूछता हूं जंगलों में जिन्द की गुजारने वाले मेरे भाईयों से पूछना चाहता हूं आप मुझे इमानदारी से बताना क्या आपको हमारी सेना की जो पराकरम है हमारी सेना का जो पराकरम है उस पराकरम पर आपको गर्व है साथियों आपको लगता है कि हमारे वीज जमानों ने सही किया पूरे देश को लगता है कि हमने सही किया अरे सारी दुनिया ने कह दिया था कि हाँ हिंदुस्तान के लिए यही मार्क था लेकिन हमारे देश का दुर्भाग्य है कि हाँ कुछ ऐसे लोग है जिनको ऐसा नहीं लगता है भाई और महनों जिस पार्टी ने सबसे लंबे समय तक देश पर शासन किया जिस पार्टी के नेताओं ने हमारी पराक्रमी सेना के हाथ बात करके रखे उसके नेता अब हमारे बीर जमानों के सामर्थ पर सवाल उठा रहे हैं और इसमें भी मत्रदेश के एक नेता जरा और आगे नजर आते हैं सात्यों आज सुबर ही इन महाशय में पुलवामा में हुए आतं की हमले को दुरगटना करार भी आ है यानि एक्सिजन्ट है ऐसा कहा है यानि एक हाथ सा जो बस हो गया देश वासी समझने यह ऐसे ही नहीं बोले हैं यह इनकी मान सीक्ता है यह इनकी रगों में पड़ा हुआ है आतंकियों को बचाने के लिए उनका पक्स लेने के लिए अब यह उनके द्वारा किये गए हमले को सिर्फ एक हाथ सा बता रहे है आप मुझे बताईए किया पुलवामा में जो हुआ वो हाथ सा था क्या एक्सिदन था क्या क्या यह आतंक की हमले की राक्षसी कृत्ते की गंबीरता को कम कोर्रे की कोशिश है के नहीं है साथियों नामदार परिवार के यह वही खांस सिपास आला हा रहे हैं जिने आतंक को बढ़ावा देने वाले अब शांती दूत नजराने लगे यह वही महोदा है जिनको दुनिया का सबसे बड़ा आतंकी ओसामा बिलादेन शांती दूत लगता था यही वो महास है जिनोंने मुंबई के दरदनाक आतंकी हमले में भी पाकिस्तान को क्लीन चीट दे दी थी और जाज की दिशा को ही भटकाने का प्रयास किया था